नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं Ashutosh आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में एकदम लगे होंगे, व्यस्त होंगे, है ना। तो अब अगर देखा जाए दोस्तों तो भारत सरकार द्वारा जो है ECGC या कहा जाए तो Export Credit Guarantee Corporation जो है, ये एक प्रकार का भारत सरकार की संस्था है जिसके द्वारा आपका जो है एक्सपोर्ट या कहा जाए तो निर्यात जो है उसे आपका एक प्रकार से बीमा दिया जाता है या कहा जाए तो इंश्योरेंस दिया जाता है। जिस प्रकार से एलआईसी आपको देती है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन आपका जीवन बीमा, जीआईसी आपको देती है जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन या कहा जाए तो आपका जो आप अपनी गाड़ी का, अपने घर का इंश्योरेंस कराते हैं, मोबाइल का इंश्योरेंस कराते हैं, उसी तरह से ECGC भी आपका एक जो है संस्था है जो आपके एक्सपोर्ट का बीमा करती है या कहा जाए तो जब आप निर्यात करते हैं तो उसका बीमा करती है। तो इस संस्था का पीओ या प्रोबेशनरी ऑफिसर की जो है वो पोस्ट निकाली गई है। आज हम इस वीडियो में उसी NOTIFICATION की चर्चा करेंगे और उम्मीद करते हैं आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब देखिए दोस्तों, ये जो NOTIFICATION है ये गवर्नमेंट ने निकाला है और इसे आप सिंपली आपका जो है डाउनलोड कर सकते हैं। नेट में आपको सिर्फ डालना है ECGC आपका NOTIFICATION PO और ये आपके सामने जो है पीडीएफ ओपन हो जाएगा। और इस पीडीएफ में अगर आप देखेंगे तो देखिए ये आपका सीधा सीधा दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेस, ठीक है। इसके अंतर्गत आपका जो है जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो बनेगा, जो प्रोविजनरी ऑफिसर बनेगा पोस्ट, वो आपका मिलेगा कहां पर, मुंबई के आसपास मिलेगा। और एवरेज आपकी जो सैलरी है वो 16 लाख पर एनम, 16 लाख रुपए पर साल या प्रति वर्ष जो है वो आपको जो है सैलरी मिलेगी। तो अच्छा खासा आपका जो है रेमुनरेशन या कहा जाए तो आपका अमाउंट है जो दिया जाएगा इसके अंतर्गत। अब बात कर लेते हैं आगे इसकी, है ना, कि ये जो आपका आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है इस फॉर्म का, वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से प्रारंभ है? वो आपका प्रारंभ है 2/5/2023 से, मतलब आज से ही आपका प्रारंभ हो चुका है। आप जो है इसे 31 मई 2023 तक भर सकते हैं। इसका मतलब आपका ये जो फॉर्म है ये पूरे पूरे मई महीने आपको जो है मिलेगा, आप इसे जो है भर सकते हैं। तो आपको ये बात तो समझ में आ गई कि भाई वेतन अच्छा है। दूसरी बात, अभी इसका टाइम है, आप इसे भर सकते हो। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर योग्यता वोग्यता भी तो कुछ बताएं, तो देखो मैं अभी एकदम क्लियर कर देता हूं सबसे पहले कि ये जो फॉर्म है ये सामान्य ग्रेजुएटेड जो पर्सन्स हैं उनके लिए नहीं है, ठीक है। बहुत अफसोस की बात है, लेकिन ये सत्य है कि आपका ये जो वैकेंसीज निकली है ECGC के अंतर्गत, ये वैकेंसी सामान्य जो बीए बीएससी बीकॉम वाले ग्रेजुएटेड पर्सन हैं जो बाकी फॉर्म भर सकते हैं वो ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अब क्यों नहीं भर पाएंगे उसके लिए देखो मैं आपको योग्यता बता देता हूं, क्योंकि इस फॉर्म में आप देखेंगे तो यहां पर आपका जो है वो योग्यता डिफाइन की जाएगी। सबसे पहले यहां पर सीट बता दी गई है कि अप्रोक्सीमेट आपकी जो सीट्स होंगी वो कितनी होंगी, सत्रह। ज्यादा सीट्स नहीं है। कितनी सीट्स हैं, सत्रह सीट्स हैं। तो हमेशा याद रखिएगा जब नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होती हैं तो समझ लीजिए कि वो स्पेशल आपकी जो है एलिजिबिलिटी डिमांड करता है, विशेष योग्यता डिमांड करता है, तभी आपकी जो है नंबर्स कम होते हैं। जब नंबर्स ज्यादा होते हैं तो वो सामान्य जन के लिए होते हैं और उसमें विशेष योग्यता किसी प्रकार की नहीं मांगी जाती। इसमें अगर देखें तो देखिए आपका जो है सत्रह आपकी जो है पोस्ट दी गई है, इस NOTIFICATION में आप देख सकते हैं। ठीक, अब यहां पर आपका जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, age limit दी गई है। आपकी जो age limit है वो इक्कीस से तीस साल है। कितनी है, इक्कीस से तीस साल आपका जो है ये age limit दी गई है। ठीक, उसके साथ साथ देखो रिलैक्सेशन तो मिलना मिलना है, स्वाभाविक बात है भारत में रिलैक्स भाई, क्योंकि भारत सरकार का जो है संस्था है तो रिलैक्सेशन तो मिलेगा मिलेगा। तो इसमें आपका जो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब वाले हैं उनको पांच वर्ष का रिलैक्सेशन है, जो ओबीसी वाले हैं नॉन क्रीमी लेयर वाले उनको तीन साल का है, जो पेंशन जो पर्सन हैं बेंचमार्क डिसेबिलिटीज के साथ है ना, जो आपके दिव्यांगजन है उनको दस वर्ष का है। इस प्रकार से आपका जो एक्स सर्विसमैन है उनको पांच वर्ष का है, है ना। तो ये आपका जो है एज रिलैक्सेशन या आयु में जो छूट है वो दी गई है। अब पोस्ट कौन कौन सी है वो बता देते हैं और उसके साथ साथ एलिजिबिलिटी भी पता चल जाएगी, पोस्ट के साथ ही एलिजिबिलिटी लिखी गई है। अब जैसे आपकी पोस्ट है आपका अकाउंट्स की सीए की, ठीक है, तो अब सीए है तो स्वाभाविक बात है सामान्य व्यक्ति तो सीए या आपका चार्टर्ड अकाउंटेंट हो नहीं सकता, उसके लिए आपके पास जो है वो डिग्री होनी चाहिए किसकी, आपका जो है chartered accountant of India CA की आपकी डिग्री होनी चाहिए आईसीएआई से, या कहा जाए तो इंस्टीट्यूट ऑफ आपका जो है आपका जो चार्टर्ड अकाउंटेंट इंस्टीट्यूट है वहां से आपका जो है सीए की डिग्री होनी चाहिए और पोस्ट आपकी एक है। दूसरा लीगल बैचलर ऑफ लॉ होना चाहिए आपके पास किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी से, भारत की जो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी है उसके चार पद हैं। तो अगर देखा जाए तो एलएलबी और एलएलएम वाले जो हैं, ये एलएलबी एलएलएम वाले जो हैं उनके लिए काफी अच्छा मौका है कि अगर वो चाहें तो चार पोस्ट है वो आपका जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद कंपनी सेक्रेटरी का है, सीएस क्वालिफाइड होना चाहिए, एक पोस्ट है, है ना। आपका IT का है, आपका IT में बीटेक होना चाहिए, IT CISO होना चाहिए आपका जो है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका जो है अंडर रिटर्न आपका रिसर्च जो है वो कंट्री अंडर रिटर्न रिसर्च जो है वो आपका होना चाहिए, उसमें एक आपका जो है मास्टर डिग्री इन स्टैटिक्स मांगा गया है, मैथमेटिकल एक पोस्ट है, है ना। और राजभाषा हिंदी जो है इसमें आपकी चार पोस्ट है। तो इस तरह से आपकी जो है पोस्टों को क्लासिफाइड किया गया है कि भाई कौन कौन सी पोस्ट है। ये डाटा साइंस की master degree in data science एक पोस्ट है। तो पोस्ट के साथ साथ सत्रह पोस्टें हैं मैंने आपको बताई। फॉर्म जो है दो मई से लेकर इकतीस मई तक चलेगा। प्लस आपका जो वेतन है वो सोलह लाख के आसपास है। और आपका जो है आपका जो पोस्टिंग होगी वो मुंबई में आपका जो है वो यहाँ पर दिया गया है, प्रोबेशनरी ऑफिसर आपका जो है उसकी पोस्ट है। हाँ, क्वालिफिकेशन अलग अलग है, हर पोस्ट, पोस्ट के अकॉर्डिंग आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो अलग अलग है। तो आप चाहें तो इस NOTIFICATION को आप आराम से पढ़ सकते हैं। ये NOTIFICATION आपको नेट में बड़ा इजीली आपका जो है अवेलेबल है, ECGC आपको टाइप करना है और ये NOTIFICATION आपको दिख जाएगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। धन्यवाद।